तो दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं बॉटनी मेजर फर्स्ट पेपर का सिलेबस जो कि आ चुका है। मैंने major minor open elective second paper का सिलेबस अपलोड कर दिया है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो। केमिस्ट्री और जूलॉजी का भी अपलोडेड है, ठीक है, आप जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ वनस्पति विज्ञान जो कि आपका बॉटनी मेजर फर्स्ट पेपर होता है, आज मैं आपको इसका सिलेबस बताने वाला हूँ पूरा। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते स्टार्ट। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच रहे। तो चलिए, तो सबसे पहले तो आपकी जो मार्किंग रहने वाली है तीस नंबर के जो है आपको सीसी और और आपका प्रैक्टिकल रहेगा, ठीक है। और सेवेंटी मार्क्स का आपका थ्योरिकल पेपर आएगा और आपको पासिंग मार्क्स के लिए यहाँ पर थर्टी फाइव चाहिए होंगे। तो हम यहाँ पर इसका सिलेबस देखने वाले हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट यूनिट से हम स्टार्ट करेंगे। तो फर्स्ट यूनिट में है आपका पादप जल संबंध, जिसे हम कहते हैं वाटर वाटर रिलेशन प्लांट, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर पादप जीवन में जल का महत्व, जल के भौतिक और रासायनिक गुण, विसरण, परासरण, अवशोषण, जल का परिवहन एवं बाष्पोत्सर्जन, रंध्रों की कार्यकी, ये सब आपको जो है फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत पढ़ने को मिलेंगे। ये आपका जो है पुराना सिलेबस है फाइनल ईयर का, वही सिलेबस है पूरा, बिल्कुल चेंज नहीं हुआ है माइनर मेजर वालों के लिए, ठीक है, ओनली माइनर वालों का पूरा जो है चेंज हुआ है। कार्बनिक पदार्थों का परिवहन, इसमें आपको पढ़ने को मिलेगा फ्लोएम परिवहन की क्रियाविधि, स्रोत सिंक संबंध, विलेय स्थानांतरण को प्रभावित करने वाले कारक, ये सब आपको इसमें पढ़ने को मिलेंगे। अब सेकंड यूनिट में हम देख लेते हैं दोस्तों प्रकाश संश्लेषण, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं फोटोसिंथेसिस। तो इसमें आपको क्या पढ़ने को मिलेगा, इसका महत्व, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, क्लोरोप्लास्ट प्रकाश संश्लेषण, इसके जो वर्णक होते हैं, इन दो वर्णक प्रणालियों की अवधारणा और प्रकाश संश्लेषण की प्रतिक्रिया, कैल्विन चक्र, हैच और और इसके इसके अंतर्गत और पढ़ने को मिलेगा हमें। यहाँ पर आप देख सकते हैं हैच स्केल मार्ग और C M C A M पौधे प्रकाश श्वसन, सी ए एम, इसमें आ, क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश शोषण कैसे होता है ये आपको बताना है पौधों में, ठीक है। तो यहाँ पर नाइट्रोजन उपापचय में आपको पढ़ने को मिलेगा नाइट्रोजन स्थिरीकरण का जीवन विज्ञान और सहजीवी और असहजीवी नाइट्रोजन रिडक्टिस का महत्व, रिडक्सिस का महत्व और इसका नियमन, अमोनिया सीमांगीकरण, नाइट्रोजन चक्र, सब आपको पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। ये आपने इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ चुके होंगे, ये सारे वही रिपीटेड चैप्टर हैं और इन सब के नोट्स आपको कल से मिलना स्टार्ट हो जाएंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर। कल आपको जो है हम नोट्स प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देंगे।
नेक्स्ट है हमारी थर्ड यूनिट। थर्ड यूनिट के अंतर्गत श्वसन और बायो एनर एनर्गेटिक्स, इसके अंतर्गत हमें पढ़ने को मिलेगा माइटोकॉन्ड्रिया, जो कि माइटोकॉन्ड्रिया का जो स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत जितनी भी चीज़ें आती हैं ये सब आपको पढ़ने को मिलेगी। एरोबिक और एनारोबिक श्वसन, और इसके अंतर्गत आपको kid one, glycolysis most time भी है, ठीक है, इसमें ये जो चैप्टर रहेगा ग्लाइकोलिसिस ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। क्रेब्स चक्र, इलेक्ट्रॉनिक परिवहन तंत्र, ऑक्सीडेटिव फास्फोरिली फास्फोरिलीकरण, ठीक है। और आपको इसमें और पढ़ने को मिलेगा ए टी पी संश्लेषण, फो, फोटोज फो, फोटोज फास्फेट मार्ग, ठीक है, आपको ये सब पढ़ने को मिलेगा इसमें। और इसी के अंतर्गत आपको लिपिड चयापचय के अंतर्गत पढ़ने को मिलेगा लिपिड की संरचना और कार्य, फैटी एसिड, जैव संश्लेषण, बीटा ऑक्सीकरण और संतृप्त और असंतृप्त फैटी एसिड, ये सब आपको थर्ड यूनिट के अंतर्गत पढ़ने को मिलेगा। और यहाँ पर थोड़ा और रह गया फैटी एसिड और भंडार और गतिशीलता, ठीक है। यहाँ पर फोर्थ यूनिट हमारी रहने वाली है एंजाइमोलॉजी। इसके अंतर्गत आपको एंजाइम के बारे में पढ़ने को मिलेगा, इसकी स्टडी करने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि आप जानते हैं वर्गीकरण, नामकरण और एंजाइमों की विशेषताएं, हेलो एंजाइम की अवधारणा, एपो एंजाइम, को एंजाइम, कफाइटस एंजाइम की गतिविधि का विनिमयन विनियमन, ठीक है, क्रिया का तंत्र, एंजाइम गतिशीलता को प्रभावित करने वाले कारक, ये जो एंजाइम के होते हैं, ठीक है, वो सब। अब इसमें आपको नेक्स्ट इसी के अंतर्गत पढ़ने को मिलेगा पादप हार्मोन ऑक्सीडेंस, ठीक है। इसमें आपको सभी प्रकार के पादप हार्मोन्स कितने कितने प्रकार के होते हैं, ये सब पादप हार्मोन आपको पढ़ने को मिलेंगे, इनके कार्य, ठीक है, ये सब आपको पढ़ने को मिलेंगे। और एसिड और एथिलीन की खोज, संरचना, क्रिया का तरीका और शारीरिक भूमि, ये सब आपको पढ़ने को मिलेंगे, ठीक है। अब यूनिट फाइव की बात कर लेते हैं दोस्तों। यूनिट फाइव में हमें वृद्धि और विकास, वनस्पतिक और प्रजनन वृद्धि का सामान्य ज्ञान, वृद्धि और विकास के चरण, वृद्धि की गतिकी, बीज निष्क्रियता और और बीज अंकुरण और उनके नियमों के कारक, फोटो पेरियोडिज्म की अवधारणा और फूल की फिजियोलॉजी और फ्लोरिजिन अवधारणा, जैविक घड़ियाँ, जीर्णता का शरीर विज्ञान और फोटो फोटोमोफर्जोनेसिस और फोटोक्रोमसिस और क्रेप्टोक्रोमोस क्रोमेस, उनकी खोज, शारीरिक भूमि और उनकी क्रिया तंत्र जो कि होते हैं, ठीक है। इसमें आपको सब पढ़ने को मिलेगा दोस्तों। इसमें जो आपका फाइनल ईयर का जो पुराना सिलेबस है वही ऐड हुआ है, ठीक है।
और जो कि बहुत ही इजी है। और मैं आपको जो है सबसे पहले कल कल से आपको जो है स्टार्ट करूंगा, आपको नोट्स देना स्टार्ट करूंगा, कल से पढ़ाना स्टार्ट करूंगा। यहाँ से हम सबसे पहले पढ़ेंगे पादप जल संबंध का, पादप जीवन में जल का महत्व और इनके जो स्ट्रक्चर होता है, जल की संरचना होती है, वो सब हम कल इनके बारे में डिस्कस करेंगे। कल ग्यारह बजे वीडियो आएगी मेरी एक लेक्चर की और उसमें आपको नोट्स भी मिलेगा, ठीक है। आप अगर आपके पास कोई स्टडी मटेरियल नहीं है या आपके पास बुक नहीं है तो आप अपने नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। मैं कल से रेगुलर आपको जो है नोट्स प्रोवाइड करना स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर कर देना और ये भी बताना कि आप किस यूनिवर्सिटी से, आप किस कॉलेज से हो। और जो है इंग्लिश मीडियम वाले भी देख सकते हैं यहाँ पर सिलेबस, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए कैसा सिलेबस रहने वाला है, सिलेबस वही रहेगा दोस्तों, बस क्या है कि हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में थोड़ा वो हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से, आप एक बार जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा वीडियो को रोक के, ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले। और आपका जो है प्रैक्टिकल में वही सब रहने वाला है दोस्तों, प्रैक्टिकल में आपका वही रहेगा।